Hello friends, आज हम बनाएंगे pinhole camera पहले हम एक box ले लेंगे और उसके center में 10 x 10 cm का square कट कर लेंगे अब हम एक black paper roll ले लेंगे और उससे 2 squares कर लेंगे 20 x 20 cm के और हाँ जो हमारा वो box था वो 25 x 15 x 15 cm का था अब हम एक tracing paper लेके उसमें 13 x 13 cm का square कट करेंगे अब हम 10 x 10 cm का square कट करेंगे हमारे black paper में से और उसकी 5 cm का हम difference चोड़ेंगे हर साइट से अब ये वो tracing paper है जो हमने पहले से कट करके रखा था अब हम इसे अपने उस black paper पे कट करेंगे जो हमने center में से कट कर रखा है ताके हमारी translucent screen बन जाए अब देखिए ये हमारी एक translucent screen बन गई है अब हम इस translucent screen को अपने cardboard box पर paste कर देंगे कुछ इस तरह अब हम black paper को अपने cardboard box पर paste कर देंगे हमें पूरा cardboard box black paper से cover कर देना है ये देखिए कुछ ऐसे अब हमें खोल बना देंगे translucent screen की opposite side पे इसे तो हमारा pinhole camera बन गया है लेकिन अब हम इसे और decorate कर देंगे ताकि यो और अच्छा लगे बाई कर देंगे